हेलो दोस्तों, welcome to my channel Dr Irfan Lectures. मेरा नाम है डॉक्टर इरफान, मैं आप लोगों को बायोलॉजी पढ़ाऊंगा। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे diabetes mellitus के बारे में, जिसको हम शॉर्ट में DM भी कहते हैं। आमतौर पर हम इसको शुगर भी कहते हैं। दोस्तों इस लेक्चर में हम diabetes की डेफिनेशन पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि diabetes क्या है, उसके बाद हम पढ़ेंगे diabetes के साइंस एंड symptoms, हमें कैसे पता लगे कौन से साइंस होते हैं जिसकी वजह से हम कहते हैं कि किसी को diabetes हो गई है। उसके बाद हम पढ़ेंगे diabetes का मैकेनिज्म, हमें कैसे पता लगे कि किसी को diabetes हो गई है, कौन सा मैकेनिज्म होता है, किस तरह diabetes होती है, वो पूरा मैकेनिज्म, उसके Causes वगैरह पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे diabetes के Types, diabetes के कितने Types होते हैं और कौन से होते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे diabetes का ट्रीटमेंट और उसके बाद आखिर में हम पढ़ेंगे उसकी प्रिवेंशन, कि किस तरह हम diabetes की प्रिवेंशन कर सकते हैं। सबसे पहले हम आते हैं diabetes की डेफिनेशन पे। दोस्तों आमतौर पर हम कुछ भी खाते हैं, जो चीज़ भी खाते हैं वो हमारे पेट में जाती है और वो इंटेस्टीन के थ्रू हमारी ब्लड कैपिलरीज में जाती है। और आप ये ब्लड कैपिलरीज देख रहे हैं कि जो भी हमने खाया ये स्टमक है हमारे पास, स्टमक में हमने जो कुछ भी खाया वो हमारे स्टमक में चला जाता है। फिर स्टमक से वो सारी चीज़ें हमें ब्लड पे चली जाती हैं, सारी की सारी ग्लूकोज में कन्वर्ट होकर फिर वो ब्लड के थ्रू हमारे सारे के सारे सेल के साथ गुजरती हैं। फिर जिस भी सेल को कोई ग्लूकोज चाहिए होता है तो वो ग्लूकोज उनको मिल जाता है। ये सारे के सारे आप देख रहे हैं साइड में, ये जो हैं ये सेल हैं साइड में ये, और ये जो देख रहे हैं ये सारे के सारे ये सेल हैं। तो ये हमारी ब्लड कैपिलरी में ये जो ग्लूकोज देख रहे हैं, वाइट है डॉट्स जो हैं ये ग्लूकोज है, और ये जो ब्लू डॉट है ये है हमारे पास इंसुलिन। तो इन ग्लूकोज को सेल में जाने के लिए इंसुलिन की ज़रूरत पड़ती है। तो ये आप एक नॉर्मल सेल की कंडीशन देख सकते हैं कि इसमें अंदर ये ग्लूकोज अंदर जा रहा है, इसके अंदर वो तभी जा पा रहा है क्योंकि इसके साथ इन रिसेप्टर पे ये इंसुलिन अटैच है। और इसमें देख सकते हैं इसमें इंसुलिन नहीं है तो ये ग्लूकोज सारा का सारा बाहर है, तो ये ग्लूकोज सेल के अंदर नहीं जा पा रहा, इसी वजह से ये ग्लूकोज जो है ये बाहर खड़ा है और ये अंदर सेल यूटिलाइज नहीं कर पा रहा। तो इस चीज़ को हम कहते हैं इस पेशेंट को या इस पर्सन को diabetes हो गई है। अब हम आते हैं कि कौन-कौन सी साइंस एंड symptoms होती हैं जिसकी वजह से हम कहते हैं कि किसी को इंसुलिन हो गई है। सबसे पहली जो चीज़ है वो होती है इंक्रीज्ड थर्स्ट। किसी भी पेशेंट को अगर diabetes है तो उसको बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा पानी पीता है, और जब बहुत ज़्यादा पानी पीता है तो उसी वजह से उसको यूरिनेशन भी ज़्यादा आती है, जिसको हम कहते हैं फ्रीक्वेंट यूरिनेशन। बहुत बार बाथरूम में जाता है यूरिन करने के लिए और उसकी वजह से इसको बहुत सारी भूख भी लगती है, एक्सट्रीम हंगर।
उसके साथ साथ वो एक्सप्लेन नहीं कर पाता कि मेरा वेट लॉस किस वजह से हो रहा है और क्यों हो रहा है, मतलब उसका वेट लॉस भी होता है। उसके बाद जो चौथी चीज़ है पांचवी, वो है फटीग, यानी कि उसको बहुत सारी थकावट होती है, पूरे जिस्म में दर्द होता है हर जगह, ठीक है। तो ये होता है साइंस एंड symptoms. आखिरी चीज़ होती है वो होती है इरिटेबल, वो हर चीज़ से इरिटेट होता है, तंग हो जाता है। ये सारी की सारी साइंस एंड symptoms अगर किसी में पाई जाती है तो ये सारी की सारी साइंस एंड symptoms हैं कि उस पर्सन को diabetes हो गई है। अब हम आते हैं दोस्तों मैकेनिज्म पे कि diabetes किस तरह होती है, आखिर क्या मैकेनिज्म होता है जिसकी वजह से हम diabetes हो जाती है, कौन सी तब्दीलियाँ होती हैं, कौन से Causes होते हैं हमारी body में जिसकी वजह से हमें diabetes हो जाती है। देखो दोस्तों, कोई भी चीज़ अगर हम खाते हैं, कुछ भी हो, वो हमारे ब्लड में चली जाती है और ब्लड में जाने के बाद वो या तो हमारे मसल में स्टोर हो जाती है या फिर हमारे लिवर में स्टोर हो जाती है। दोस्तों दो कंडीशन होती है हमारी body को, एक तो पता है कि हर वक्त ग्लूकोज चाहिए और हमारे ब्रेन ऐसे एक ऐसा ऑर्गन है जिसको continuous supply of the glucose चाहिए, तो उसके लिए हम हर वक्त तो खा नहीं सकते। इसलिए हमारी body क्या करती है कि ये जो हमारे पास है, ये मसल्स हैं हमारी body के और ये जो लिवर हैं, इसमें पूरा का पूरा ग्लूकोज स्टोर हो जाता है जो एक्स्ट्रा होता है। फिर हमारे ब्रेन को जैसे ही ग्लूकोज की ज़रूरत पड़ती है तो हर वक्त तो हम खाते नहीं, तो हमारे अगर body में ग्लूकोज बढ़ जाता है, ठीक है, तो क्या होता है कि हमारी body में एक और आर्गन होता है जिसको हम कहते हैं पेनक्रियाज। तो हमारा ब्रेन क्या करता है, इस पेनक्रियाज को सिग्नल देता है। फिर वो पेनक्रियाज एक हार्मोन रिलीज करता है जिस हार्मोन को हम कहते हैं इंसुलिन। ये इंसुलिन क्या करता है कि हमारी body में जो भी एक्स्ट्रा ग्लूकोज है उस ग्लूकोज को कन्वर्ट करता है ग्लाइकोजन में। ग्लूकोज जो है वो कार्बोहाइड्रेट का मोनोमर है और ग्लाइकोजन जो है वो पॉलीमर है। फिर वो इंसुलिन ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में जैसे ही कन्वर्ट करता है, फिर वो ग्लाइकोजन स्टोर हो जाता है वापस इसी हमारी मसल्स में और इसी लिवर में। फिर इसके साथ साथ जब भी हम हर वक्त तो खा नहीं सकते, तो जब भी हमारी body को ग्लूकोज की ज़रूरत होती है तो अगेन हमारा जो ब्रेन है वो क्या करता है, अगेन है वो सप्लाई करता है अपना। तो ये इस तरह मतलब ये स्टोर हो जाता है मसल्स में एंड लिवर में। तो अगर इसी के साथ साथ अगर हमारी body में ग्लूकोज डाउन हो जाता है तो फिर क्या होता है, अगेन हमारे ब्रेन को पता लग जाता है। तो फिर वो ब्रेन क्या करता है, अगेन वो सिग्नल भेजता है पेनक्रियाज को। पेनक्रियाज एक और हार्मोन रिलीज करता है इस बार, उस हार्मोन का नाम है ग्लूकागोन। इस बार ग्लूकागोन क्या करता है, हमारी body में जो ग्लाइकोजन स्टोर हुआ था वो पहली साइकिल में जिसने इंसुलिन ने स्टोर किया था, तो ये ग्लूकागोन हार्मोन क्या करता है, उसी स्टोर्ड ग्लाइकोजन को कन्वर्ट करता है ग्लूकोज में। क्योंकि हमारी body में ग्लूकोज कम हो गया है तो हम उस वक्त खा तो नहीं सकते, क्योंकि कभी सफ़र में होते हैं, कभी हम फास्टिंग में होते हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। तो फिर वो क्या करता है, वो ग्लूकागोन है वापस से हमारी मसल से वो ग्लाइकोजन निकाल कर वो ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। फिर वही ग्लूकोज हमारी ब्लड मसल ब्लड वेसल्स में चला जाता है, फिर वहाँ से हमारी body उस ग्लूकोज को यूटिलाइज़ कर लेती है। इस तरह ये पूरा का पूरा मैकेनिज्म होता है हमारी body के diabetes का।
उसके बाद अब हम आते हैं diabetes के टाइप पे। दोस्तों diabetes के दो मेन टाइप होते हैं, इसके अलावा भी दूसरे Types होते हैं, लेकिन हम इसमें ये सिर्फ दो Types पढ़ेंगे। सबसे पहला जो टाइप है diabetes का, उसको हम कहते हैं diabetes टाइप वन। इसका दूसरा नाम भी है इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes. इसका नाम है इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes क्योंकि इसमें ये जो diabetes होती है ये इंसुलिन पे डिपेंड होती है। मतलब जो पर्सन होता है जिसको diabetes होती है उसका जो पेनक्रियाज है वो इंसुलिन नहीं बना पाता, इसीलिए इसको हम कहते हैं इंसुलिन डिपेंडेंट। वो किस तरह होता है, देखो दोस्तों ये हमारे पास है पेनक्रियाज। तो पेनक्रियाज के जो सेल्स हैं वो होते हैं डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो जैसे ही पेनक्रियाज के सेल डिस्ट्रॉय हो जाते हैं इस diabetes में, तो फिर वो पेनक्रियाज है इंसुलिन नहीं बना पाता। जाहिर बात है सेल डिस्ट्रॉय हो गए तो इंसुलिन कैसे बनाएगा। तो जब इंसुलिन नहीं बना पाता तो फिर क्या होता है कि जब इंसुलिन नहीं बनेगी, ना ही वो ब्लड में जाएगी, तो फिर ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा। जब ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा तो क्या होगा कि ऑटोमेटिकली हमारी body में जो ग्लूकोज लेवल है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी। तो जब ग्लूकोज लेवल इंक्रीज़ हो जाएगी तो शुगर बढ़ जाएगी, इसीलिए हम कहेंगे कि इसको शुगर हो गई है इस condition में। तो देखो इसमें इंसुलिन नहीं बन रही है, इसी वजह से इंसुलिन नहीं बनती तो इसको हम कहते हैं इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes. इसके बाद है दूसरी हमारे पास जो diabetes है वो है टाइप टू diabetes. इसको हम कहते हैं इंसुलिन इंडिपेंडेंट diabetes, क्योंकि इसमें इंसुलिन तो बनती है लेकिन इंसुलिन के जो रिसेप्टर्स होते हैं ना वो काम करना छोड़ जाते हैं, तो इसीलिए इसको हम कहते हैं इंसुलिन इंडिपेंडेंट diabetes. इसमें क्या होता है कि ये जो हमारे पास है जो पेनक्रियाज है इसके सेल डिस्ट्रॉय नहीं होते, ये अपनी इंसुलिन बना पाता है जो वो, लेकिन इंसुलिन के जो रिसेप्टर्स होते हैं ना वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो जब इंसुलिन के रिसेप्टर डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो उसको कोई भी मतलब सेल ग्लूकोज को कैरी नहीं कर सकता। ये आप ब्लड वेसल देख रहे हैं, इसमें इंसुलिन तो जा रही है body में, लेकिन इंसुलिन के जो रिसेप्टर्स होते हैं ना वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। यहाँ पर सेल में जो होते हैं तो वो जो सेल डिस्ट्रॉय हो जाते हैं रिसेप्टर, तो उसी की वजह से ये जो ग्लूकोज मालिक्यूल ब्लड वेसल में घूम रहे होते हैं, ये ग्लूकोज कोई भी सेल उठा नहीं पाता। तो उसकी वजह से हमारे जो ये ब्लड वेसल हैं, ये ब्लड है, उसमें ग्लूकोज ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ज़ाहिर बात है इंसुलिन ग्लूकोज बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ेगा? अभी मैंने बताया क्योंकि वो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं पा रहे हैं, वो कन्वर्ट नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि इंसुलिन को रिसेप्टर जो हैं वो ख़राब हो गए हैं। तो इसकी वजह से अगेन इस condition में भी ग्लूकोज की लेवल इंक्रीज़ हो जाती है, रेज हो जाती है। तो इसको हम अगेन कहते हैं कि इस पेशेंट को या इस पर्सन को शुगर हो गई है, जिसको हम कहते हैं टाइप टू diabetes. तो देखो इसमें इंसुलिन तो बन रही है लेकिन वो यूज़ नहीं हो रही है, इसी वजह से इसको हम कहते हैं इंसुलिन इंडिपेंडेंट diabetes. दोस्तों अब हम आते हैं ट्रीटमेंट के कि ट्रीटमेंट क्या है। दोस्तों जो टाइप वन diabetes है, जिसको हम कहते हैं इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes, मतलब है इसमें इंसुलिन नहीं बन रही। क्यों नहीं बन रही? क्योंकि इंसुलिन के जो रिसेप्ट सेल्स हैं पेनक्रियास के वो डिस्ट्रॉय हो गए हैं, तो इंसुलिन नहीं बन रही तो ग्लूकोज ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा। तो इसमें हम क्या करेंगे, सिंपल इंसुलिन की इंजेक्शन दे देंगे पेशेंट को।
जिसकी वजह से वो जो पेशेंट है वो उसकी इंजेक्शन इंसुलिन की जो लेवल है वो मिल जाएगी, वो ग्लूकोज है ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाएगा बॉडी में। दूसरी है टाइप टू diabetes, इसको हम इंसुलिन इंडिपेंडेंट कहते हैं। मतलब इसमें इंसुलिन तो बनती है लेकिन इंसुलिन के जो रिसेप्टर्स होते हैं वो काम ठीक से नहीं करते, वो ग्लूकोज को उठा नहीं पाते बॉडी के सेल के पास पहुंचाने के लिए। तो इसमें हम क्या करेंगे कि इसमें हमें मुख्तलिफ ड्रग्स होती हैं जिसमें मेटफॉर्मिन होता है या फिर एक दूसरी ऐसी ड्रग्स होती हैं जो इंसुलिन सेंसिटिव ड्रग्स होती हैं। इस वो इंसुलिन सेंसिटिव ड्रग्स जो होती हैं वो क्या करती हैं, हमारी बॉडी के जो इंसुलिन रिसेप्टर्स होती हैं ना उनकी सेंसिटिविटी को इम्प्रूव कर देती हैं, जिसकी वजह से वो सेंसिटिविटी बढ़ जाती है तो फिर वो अब इंसुलिन को उठा पाते हैं हमारी बॉडी में। फिर इस तरह वो इंसुलिन जब उठती है तो वो सेल्स उठाते हैं उस इंसुलिन इंसुलिन को, तो फिर इस तरह हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज है वो नॉर्मल लेवल में हो जाता है। अब हम आते हैं प्रिवेंशन पे कि क्या हम diabetes से प्रिवेंशन कर सकते हैं। डेफिनेटली अगर किसी को diabetes नहीं होनी है या फिर वो चाहता है कि उसको diabetes ना हो तो वो ऐसे कौन से कदम उठाए जिसकी वजह से उसको इंसुलिन ना हो और diabetes ना हो, सॉरी। तो फिर वो सबसे पहले हमारे पास है हेल्दी फूड्स, वो अच्छे खासे हेल्दी फूड्स खाए। तो फिर आमतौर पर हम जो चिकन बर्गर्स है और ये पिज़्ज़ा वगैरह खाते हैं, यानी कि जो स्पाइसी फूड्स होते हैं वो यानी कि नहीं खाने चाहिए, हेल्दी फूड खाने चाहिए जिसमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आ जाते हैं, नेचुरल फूड्स जो हैं। उसके साथ साथ lifestyle changes करनी चाहिए जिसमें डेली एक्सरसाइज होनी होती है कि डेली बंदा जो है ना एक्सरसाइज करता है, उसकी वजह से उसकी जो चांसेस होते हैं diabetes के वो बहुत कम हो जाते हैं। उसके साथ साथ वो अगर वो उसमें वो मोटापे का शिकार है, यानी कि वो अगर ओबेस है तो वह वो फिर अपना वेट लॉस करे। इसके साथ साथ ये सारी की चीज़ें इसमें आ जाती हैं। इस वजह से ये जब सारी चीज़ें वो अप्लाई करेगा खुद पे तो फिर वो उसके साथ diabetes उसके पास नहीं होगी। दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा लेक्चर अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फिर बेल के बटन पर टिक करें ताकि मैं जब भी न्यू लेक्चर अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आ जाए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। दोस्तों आप मुझे फेसबुक पर, ट्विटर और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं Dr Irfan Lectures के साथ। Thanks for watching.